नमस्कार दोस्तों, श्रीलंका वर्सेज इंडिया का ये लास्ट ओडीआई मैच होने जा रहा है और इसके बाद इंडिया के लगभग सीरीज शायद सितंबर में है और सितंबर या अक्टूबर में होगा, अभी फ़िलहाल नहीं है। तो अभी बहुत सारे छोटे छोटे मैचेस चलेंगे, तो उसके वीडियोज़ अगर आप लोग को चाहिए होगा, डिटेल्स चाहिए होगा, तो या तो टेलीग्राम पर या यूट्यूब पर मैं कहीं भी आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा, क्योंकि यूट्यूब पर वीडियो डालने के बाद भी बहुत सारे लोग शायद इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, जिसकी वजह से लोग वीडियोस नहीं देखते। तो देखो दोस्तों, सिर्फ व्यूज़ के लिए अगर मुझे वीडियो डालना है तो चाहे कुछ भी व्यूज़ आए, मैं हर रोज़ हर मैच का वीडियो डालता। बट देखो, जब तक चीज़ें आपके माइंड में पूरी तरीके से फिट ना हो जाए कि ये मैच जो है वो खेलने के लायक है, तब तक उसके बारे में सोचना बेवकूफ़ी है। लेकिन इसीलिए मैं, अगर आप लोग कहोगे कि हंड्रेड पर पूरा फोकस किया जाए तो मैं हंड्रेड का पूरा का पूरा सारा मैच का वीडियो आप लोगों को लेकर आऊँगा, नहीं तो टेलीग्राम पर भी यूजुअली मैं आप लोगों को सारी डिटेल्स भेज दूंगा। खैर, अभी बात करते हैं श्रीलंका और इंडिया के बीच में जो 3rd ODI मैच होने वाला जा रहा है। सेलेक्टर्स की कमी कहा जाए या प्लेयर्स की फ्लॉप फॉर्म कहा जाए, क्या कहा जाए, I don't know, but इतना मैं ज़रूर कहूँगा कि भारतीय उम्मीदों पर, भारतीय की जो उम्मीदें थी इस सीरीज से, वो अभी तक पूरा नहीं हुआ है। सिवाय एक रोहित शर्मा, अक्षर पटेल, वाशिंगटन सुंदर, इन लोगों को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे के सारे प्लेयर्स फॉर्म में या तो हैं नहीं या फिर वो अपने पूरी तरीके से योगदान नहीं दे रहे हैं। अब आज का मैच किस तरीके से होगा, हमें इसके बारे में जानने की ज़रूरत है। वो भी मज़ा तब आ रहा है जब श्रीलंका के जितने भी फेमस थे, मतलब जो बढ़िया बढ़िया जो बैट्समैन थे या फिर आप बॉलर बोल रहे हो, ऑलराउंडर बोल रहे हो, हसरंगा आउट इंजरी से बाहर हो चुका है, आपके मेन पाथिराना भी बाहर हो चुका है, इसके बावजूद भी इंडिया का ये हाल है। तो अभी हम कुछ नहीं कह सकते, बट आज प्लेइंग इलेवन में बदलाव होने वाला है। हमें देखना है कि क्या बदलाव हो रहा है और किस तरीके से बदलाव हो रहा है और उसके अकॉर्डिंग हम किस तरीके से जो है आज का मैच खेलेंगे। चलते हैं सीधा स्क्रीन पर, देखते हैं किस तरीके से सारा का सारा रिकॉर्ड जो है वो सामने आ रहा है। एक और बात जो दिमाग में आ गई दोस्तों, टेलीग्राम पर मेरे नाम से बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, बहुत सारे लोगों के कमेंट और मैसेज आते हैं कि सर आपका ओरिजिनल Telegram Channel है कौन सा। मैं आप लोगों से सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि यूट्यूब के हर वीडियो पे मैं लिंक देता हूं पिन कमेंट के अंदर, उस लिंक से ही आप टेलीग्राम ज्वाइन करें। बाकियों के कोई भी चैनल मेरा नहीं है और ना ही मैं किसी से प्राइम चैनल के नाम पे पैसे लेता हूं। अभी तक के कोई भी एक बंदा भी नहीं कह सकता कि हाँ मैंने टेलीग्राम पर किसी से भी पैसे लिए हैं प्राइम चैनल के नाम पर। तो वहाँ पर आपको ऐसी कुछ चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी, तो बिल्कुल safe and secure channel join कीजिए, बाकी फेक चैनल पे मत जाइए। चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। तो दोस्तों 3rd ODI मैच है, you know 7 अगस्त, और ये मैच जो है ये ढाई बजे से खेला जाएगा, कोलंबो के ग्राउंड पे है। आज का मैच बिल्कुल एक नए ट्रैक पे हो सकता है खेलने को मिले। बारिश की भी संभावनाएं यहाँ पर आज के मैच में दिखाई दे रही है, छिटपुट बारिश हो सकती है, ऐसा अभी तक देखने को पता चल रहा है। ठीक है, तो अब चलिए, अब थोड़ा सा सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं। अच्छा, नए जो लोग My11Circle पे अभी तक नहीं खेलते हैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूं, जो नए हैं बिल्कुल फर्स्ट प्राइज जो है एसयूवी कार है और बहुत सारे कैश प्राइजेस भी हैं फर्स्ट प्राइज पे, फर्स्ट रैंक वाले को, ठीक है, My11Circle पे। और यहाँ पर एक रुपये में टीम लगाई जाएगी, उसके बारे में डिटेल में मैं आगे आपको बताऊंगा, लेकिन इस बात को दिमाग में रखिएगा कि आप पांच मेगा कॉन्टेस्ट सिर्फ एक रुपये में ज्वाइन कर सकते हो। कैसे और क्यों और कब, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। थोड़ा सा इत्मीनान होकर समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि देखिए यहीं पर आधे मैच हमारे फैंटेसी का आधा मैच यहीं पर है और आधा मैच हमारे पिच की पोस्टमार्टम में है। हम लोग सबसे पहले एक एक करके चीज़ों को समझते हैं। देखिए यहां पर अगर हम बात करें श्रीलंका के तरफ से शायद पॉसिबल प्लेइंग इलेवन में कोई चेंजेस नहीं होगा, लेकिन फिलहाल निशंका और अविष्का फर्नांडो ये दोनों आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। अविष्का फर्नांडो एक ऐसे बैट्समैन हैं जो अभी हालांकि बैट्समैन अच्छा है लेकिन फॉर्म में नहीं था, बट पिछले मैच में थोड़ा सा रन बनाया। बट अब देखते हैं कि इन दोनों में से ये दोनों चलते हैं कि कौन चलता है। हालांकि इंडिया की तरफ से बॉलर भी आज चेंज हो सकते हैं, नाइन्टी परसेंट चांसेज है। फिलहाल यहां पर अब एक चीज समझिएगा, ठीक है, कि शुरू से लेके टॉप फोर तक जो बैट्समैन है वो राइट हैंडेड बैट्समैन है, समझ रहे, राइट हैंडेड बैट्समैन है, ठीक है। इसके बाद सीधा असलंका है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, फिर लियानागे है, ये है right handed batsman, Wellalage left handed batsman, Kamindu Mendis left handed batsman, उसके बाद अकीला धनंजय है, वंदरसे है और आसिथा फर्नांडो है। एक बात जो हमें समझना चाहिए, देखिए as a batsman, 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 मतलब आप दोस्तों देख रहे हो कंटिन्यू आठ नंबर तक इनके जो प्लेयर्स हैं, ऐसा नहीं है कि ये सारे के सारे बेकार हैं, सारे बढ़िया वाले प्लेयर हैं, बैटिंग अच्छी तरीके से करते हैं। दैट्स वाई कि इनके विकेट जल्दी गिरने के बावजूद भी ये बहुत अच्छे तरीके से ये अपने आप को रोक कर रख रहे हैं। लेकिन अगर वहीं पर हम इंडिया के तरफ पर फोकस करें, इंडिया के प्लेइंग इलेवन पर, तो देखिए रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, इसके बाद ये सारे के सारे एक अक्षर पटेल को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे आउट ऑफ फॉर्म है। यहां की तक कि विराट कोहली भी लगभग आउट ऑफ फॉर्म दिखाई दे रहे हैं। आज के मैच में शायद ये अच्छा खेल जाए, लेकिन पिछले दो मैच में भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आया। तो कहीं ना कहीं अगर ध्यान से देखा जाए तो ऑन पेपर और ऑन ग्राउंड भी इनके बैट्समैन की खासी मतलब कि काबिलियत अभी तक तो ज्यादा, मतलब ज्यादा बैट्समैन है, काबिलियत नहीं बोलूंगा, बैट्समैन ज्यादा है। हमारे यहां भी बैट्समैन हैं, ऐसे बैट्समैन हैं कि इनको इन सारे इलेवन पर दो ही हमारे और एक प्लेयर भारी पड़ जाएंगे, बट थोड़ा सा ना सिचुएशन गड़बड़ हो रही है। इसलिए अब हम एक चीज देखते हैं कि यहां पर इनके साइड से एक लेग स्पिनर है, कौन?
वंदर से। अब वंदर से है, उसके अलावे पहले कौन सा था? वानिंदु हसरंगा। यहां पर इंडिया की तरफ से अभी तक कोई भी जो है लेग स्पिनर नहीं है, जो कि हर देखिए लेग स्पिनर कितना तबाही मचा कर गया, यहां पर नहीं है। जबकि यहां भी टॉप फोर जो बैट्समैन है वो राइट हैंडेड बैट्समैन है और दो यहां पर लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन दिखाई दे रहे हैं। तो एक चीज है, अब जो चेंजेस क्या-क्या होंगे हमें उसके ऊपर फोकस करना है। अब हमें जब तक की बॉलिंग की एक चीज जो है, मैंने आपको पिछले मैच में भी बोला था कि सेकेंड इनिंग में यहां पर बैटिंग करने वाली टीम कोलैप्स होती है। आगे आपको दिखाऊंगा, अगर आज भी इंडिया सेकेंड इनिंग में बैटिंग करती है तो 99% चांस है कि कोलैप्स हो जाएगी, और अगर श्रीलंका सेकेंड इनिंग में बैटिंग करेगी तो भी 99% है कि कोलैप्स हो जाएगी, क्योंकि अभी तक का जो रिकॉर्ड है वो यही कह रहा है। हम लोग उसी के अकॉर्डिंग, उसी के मद्देनजर सारी चीजों पर फोकस करेंगे, ठीक है। अब कॉपी पेन लेकर आप लोगों को बैठना है, लेकिन प्लेइंग इलेवन में क्या-क्या चेंजेस हो सकता है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, शिवम दुबे की जगह पर हो सकता है कि रियान पराग को खिलाया जाए, एक ये चेंजेस हो सकता है। दूसरा, हर्षित राणा और खलील अहमद आज अर्शदीप सिंह और मोहम्मद सिराज के बदले खेल सकते हैं, याद रखिएगा। हर्षित राणा और खलील अहमद ये दोनों जो है दिखाई देने वाले हैं। प्लस नेट प्रैक्टिस में विराट कोहली, श्रेयस अय्यर और शुभमन गिल ये कंटिन्यू बहुत देर तक इनका सेशन चला था, प्रैक्टिस सेशन। रोहित शर्मा ने बैटिंग नहीं किया था प्रैक्टिस में, मंगलवार को प्रैक्टिस में रोहित शर्मा ने अच्छा बैटिंग मतलब बैटिंग प्रैक्टिस नहीं किया था। बाकी ये तीन जो प्लेयर हैं जबरदस्त तरीके से जो है बैटिंग का मतलब प्रैक्टिस किया है। तो कहीं ना कहीं आज मुझे थोड़ा सा लग रहा है कि अगर इंडिया टीम बैट फर्स्ट करती है तो स्कोर 200, 250, 280 प्लस भी जाएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, एक चेंजेस है रियान पराग, बाकी ये दो चेंजेस मेरे हिसाब से आज के मैच में होना चाहिए। प्लस अगर हो सकता है एक और चेंजेस तो वो होगा केएल राहुल की जगह पर ऋषभ पंत का। मुझे लगता है ऋषभ पंत को खिलाना चाहिए, हालांकि ऋषभ पंत की थोड़ी सी कमजोरी है जिसके वजह से उनको नहीं लिया जा रहा है। अब हम देखते हैं यहां पर 231 जो है एवरेज स्कोर माना जा रहा है फिलहाल इस ग्राउंड के लिए, और अभी तक 2022 से लेकर अभी तक, ठीक है, तकरीबन 100 प्लस विकेट, 100 प्लस विकेट फास्टर और स्पिनर दोनों को मिला है। लेकिन अब मैं आपको कुछ और भी डेटा दिखाने वाला हूं, उस डेटा से थोड़ा सा आपका एक माइंड का कॉन्सेप्ट एक और क्लियर होगा कि फिलहाल क्या चल रहा है। फिलहाल ये चल रहा है पेसर्स वर्सेज अगर स्पिनर की बात किया जाए इस सीरीज में, इस सीरीज के अंदर तो छप्पन ओवर पेसर्स ने डाले हैं छह विकेट, मात्र छह विकेट मिला हुआ है किसे, पेसर्स को छप्पन ओवर में। वहीं पर स्पिनर को 134 ओवर, यानी कि ओवर भी डबल डाले हैं, समझ रहे हैं, डबल से भी ज्यादा ओवर डाला है स्पिनर्स, और 28 विकेट स्पिनर लेके गए हैं। अब अगर कंपैरिजन की बात करें तो फर्स्ट इनिंग सेकेंड इनिंग तो इकसठ ओवर में स्पिनर ने 10 विकेट लिया, वहीं पर तिहत्तर ओवर में 18 विकेट स्पिनर ने सेकेंड इनिंग में लिया, यानी कि सेकेंड इनिंग में स्पिनर जो है ज्यादा इंपैक्ट डाल रहे हैं। क्लियर है? और इसलिए हमें स्पिनर्स पर फोकस करना ही पड़ेगा, चाहे वो कोई भी बॉलर हो, कहीं ना कहीं विकेट चटका सकता है। लेकिन इतना तो जरूर है कि अगर तीन स्पिनर है, मान के चलिए कि एक टीम में तीन स्पिनर है, उसमें से कोई दो या कोई एक ऐसा होगा जो चार से पांच विकेट भी लेके जा सकता है, और उसी को आपको दिमाग में फोकस करना है। अब मैं भविष्यवाणी तो नहीं कर सकता कि कोई एक में से कोई एक बता दूं, तब तो यार हर रोज मैं करोड़ों जीतूंगा, समझ रहे हो। लेकिन हाँ, इतना तय है कि सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को विकेट मिल रहा है और अच्छा खासा मिल रहा है, तो सेकेंड इनिंग में स्पिनर को हम लोग सीवीसी भी ट्राई करके जा सकते हैं। अगर इंडिया आज सेकेंड इनिंग में फिर से वापस गई तो इंडिया के भी हाल वही हो सकता है, क्योंकि सेकेंड इनिंग में आते आते ना पिच जो है वो स्लो हो जाता है, बिल्कुल स्पिन फ्रेंडली हो जाता है, इस वजह से थोड़ा सा दिक्कत होती है खेलने में। जैसा कि मैंने बोला अभी थोड़ी देर पहले कि यहां पर My11Circle पे प्राइम कॉन्टेस्ट, यानी कि जितना मेगा कॉन्टेस्ट है, पांच मेगा कॉन्टेस्ट आप यहां पर ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, विद पांच टीम और ओनली वन एक रुपए में, ठीक है, एक रुपए में आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। आप समझने की कोशिश करना, अगर आप बिल्कुल न्यू मेंबर हो तो एक कॉन्टेस्ट का प्राइस होता है 49, ठीक है, 49 इंटू फाइव कर दो तो लगभग होता है दो सौ पैंतालीस रुपए, ठीक है, उनचास इंटू फाइव दो सौ पैंतालीस रुपए, यानी कि आप एक रुपए में कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहे हो। अगर आप समझने की कोशिश करना, अगर आप सिर्फ विनिंग जोन में भी होते हो, अगर आप सिर्फ विनिंग जोन में भी होते हो तब भी आपको यहां पर लगभग दो सौ चालीस रुपए या एक दो सौ चालीस रुपए का आपको फायदा होता है, दो सौ चालीस रुपए का, समझ गए। मतलब कि जो उनचास रुपए के एंट्री फी है, अगर आप एंट्री फी भी अगर आपकी वापस आती है तो आपने लगाया एक रुपए और आपको मिलेगा कितना, फोर्टी नाइन रुपीज, समझ गए। तो अब इसके टर्म्स कंडीशन क्या है कि जो पिन कमेंट है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके अंदर लिंक दिया हुआ है, वहां से आपको डाउनलोड करना है। एक घंटे के अंदर अंदर कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, तो 49 का कॉन्टेस्ट आपको एक रुपए का मिलेगा। लेकिन बिल्कुल न्यू मेंबर्स, नए फोन नए आईडी से आप खोल के देख सकते हो, ट्राई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहां पर क्या है, फर्स्ट प्राइज जो है वो एसयूवी कार है, प्लस अगर आप फर्स्ट deposit करते हो फर्स्ट टाइम तो आपको यहां पर 20% एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, यानी 200 पर 400, 500 पर 600, 1000 पर 1200, ठीक है, 1500 रुपए तक का यहां पर आप कैश बोनस प्राप्त कर सकते हो, यानी कि 20% extra cash on first first deposit. Link description box में दिया हुआ है, वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। चलिए अब हम बात करते हैं कोलंबो का जो ग्राउंड है वो किस तरीके से अभी तक बिहेव किया। ज्यादातर आप देखिए, मैं जो चीज दिखाने वाला हूं टोटल, मैंने पिछले मैच में भी बोला था और अभी भी बोल रहा हूं कि टोटल 16 से लेके 20 विकेट गिर सकते हैं फर्स्ट इनिंग और सेकेंड इनिंग दोनों इनिंग में मिला के।
16 से लेके 20 विकेट तक गिर सकते हैं, समझ लीजिएगा। अब कैसे, तो सेकेंड इनिंग में देखिए 10 10 10 10 10 10 10, आप देख रहे हो, मतलब सिर्फ दो बार, ओनली टू टाइम्स ऐसा हुआ है कि यहां पर जो है टीम जो है वो 10 विकेट नहीं गिराई है, नहीं तो ज्यादातर यहां पर जो टीम है वो 10-10 विकेट गिराई है, यानी कि टीम यहां पर कोलैप्स हो रही है। और आप देख लो, not chase, not chase, not chase, not chase, not chase, not chase, team change chase ही नहीं कर पा रही। इनफैक्ट दो बार इंडियन टीम तो दो बार यहां पर पूरी तरीके से ऑल आउट हुई, एक बार टाई हो गया, यानी कि टाई जीतने वाले थे पर गलती से। खैर आप ये बात समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूं। मैं ये कहना चाहता हूं कि यहां पर सेकेंड इनिंग में टीम कोलैप्स्ड हो रही है, अब आपके सामने दिखाई दे रहा है। प्लस यहां पर फर्स्ट इनिंग में भी बैटिंग करने वाली टीम एक बार यहां पर कोलैप्स हुई है, एक बार यहां पर कोलैप्स हुई है, उसके बाद आठ विकेट, आठ विकेट, नौ विकेट, नौ विकेट, आठ विकेट, नौ विकेट, यानी कि किसी भी तरीके से आठ से दस विकेट फर्स्ट इनिंग में भी गिर सकता है, सेकेंड इनिंग में भी दस विकेट गिर रहा है। लेकिन अगर एक कंडीशन ऐसा भी हो सकता है जैसा कि यहां पर हुआ है, जब श्रीलंका टीम ओनली 59, ओनली सॉरी ओनली 50, 50 रन पर ऑल आउट हो गई है, ऐसा भी कंडीशन यहां पर हो सकता है। ठीक है, ऐसा हुआ तो सेकेंड इनिंग में विकेट नहीं गिरेंगे। ठीक है, हो सकता है 50 रन नहीं 100 रन पर ऑल आउट हो जाए। ऐसा भी हो सकता है कि अगर इंडियन टीम थोड़ी सी अपनी स्ट्रैटेजी थोड़ी सी बदल दे, ठीक है, हालांकि आज नए बॉलर भी आ रहे हैं, खलील अहमद अगर फर्स्ट बॉल करेगा तो खलील अहमद फर्स्ट बॉल में दो तीन विकेट चटका सकता है। इनफैक्ट हर्षित राणा भी बहुत अच्छा बॉलर है, तो कहीं ना कहीं ये लोग नए बॉलर हैं और नए सामने प्लेयर होंगे, शायद इनको पहली बार खेल रहे होंगे, तो उनके लिए एक अलग इंपैक्ट पड़ेगा। ठीक है, तो ये कंडीशन आपके सामने होगा। अब हम थोड़ा सा चलते हैं कि किस तरीके से फर्स्ट इनिंग की जो बैटिंग ऑर्डर है वो काम कर रही है। देखिए मैं आपको बता रहा हूं कि आपको अलग-अलग तरीके से फॉर्मेट पर ट्राई करना चाहिए। ये है आपका ओडीआई का अभी तक का फॉर्मेट। यहां पर इस ग्राउंड पर जो है बैटिंग किस तरीके से अभी तक टीमें परफॉर्म की हैं और आपको उसके अकॉर्डिंग ही टीम जो है वो रेडी करना पड़ेगा। पहला टीम रेडी कीजिएगा। फर्स्ट कोई भी टीम अगर बैटिंग करे तो एक फॉर्मेट आपको छह नंबर का रेडी करना है। याद रखिएगा छह नंबर का रेडी करना है। अब रेडी कैसे करना है, तो मान लीजिए कि छह नंबर में आपने रेडी किया, इंडियन टीम बैट फर्स्ट करती है, तो आपको रखना है रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली और श्रेयस अय्यर। टॉप फोर बैट्समैन को रखे, कैप्टन विराट कोहली को कैप्टन, श्रेयस अय्यर को वाइस कैप्टन। ठीक है, ये आप एक टर्म्स कंडीशन यहां पे रेडी करना। और ठीक सेकेंड इनिंग में भी छह नंबर की टीम जिसने परफॉर्म किया होगा उस तरीके से छह नंबर में टीम आपको तैयार करना है। जैसे अगर श्रीलंका की टीम बैट फर्स्ट कर रही है तो फिर निशंका, असिथा फर्नांडो, अविष्का फर्नांडो, कुशल मेंडिस और सदीरा समर विक्रमा, आप इनको चारों को ले लेना और फिर इस जगह पे कुशल मेंडिस को कैप्टन और सदीरा समर विक्रमा को वाइस कैप्टन। ये एक टीम का पैटर्न आप रेडी कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको छह नंबर का पैटर्न एक रेडी कीजिएगा। क्या पता आज की टीम, हालांकि सब लोग सोच रहे हैं, समझिएगा, सब लोग आज सोच रहे होंगे कि टीम जो है, मैच जो है बिल्कुल ही रिस्की मैच होगा। रिस्की कहने का मतलब कि बॉलिंग फ्रेंडली विकेट होगा, बिल्कुल ही मतलब कि जैसे कि अभी तक दो मैचेस चले हैं उसी तरीके से मैच होगा। और कहीं ऐसा ना हो कि ट्रैक बदले, कहीं ऐसा ना हो कि ट्रैक बदले तो ये वाला पैटर्न हमारे सामने बाहर निकल के आ जाए, यानी कि दो से तीन चार विकेट, दो तीन, दो तीन विकेट पर ढाई सौ तीन सौ रन बन जाए। हो सकता है, कुछ नहीं कह सकते यार, क्रिकेट है, ठीक है। तो आपको एक छह नंबर का पैटर्न रेडी करना है। इसके बाद आप पैटर्न रेडी करना, एक पैटर्न रेडी करोगे चार नंबर, फिर आप रेडी करोगे आठ नंबर, ठीक है, और फिर आप रेडी करोगे छह टीम बता रहा हूं, छह पैटर्न बता रहा हूं, फिर एक रेडी करना एक नंबर, और इसके बाद रेडी करना आपके सामने होगा नौ नंबर। कितना टीम हो गया, तीन दो पांच, और एक रेडी करना पांच नंबर, ठीक है। ये पांच पैटर्न रेडी करना, कोई भी टीम बैटिंग करे, कोई भी टीम बॉलिंग करे, ठीक है। इसी पांच पैटर्न मतलब छह पैटर्न, पांच एक दो तीन चार पांच और छह, ठीक है। ये छह पैटर्न आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इससे क्या होगा कि आपके टीम में हर एक प्लेयर, याद रखना जो मैं आपको बता रहा हूं, आपके टीम में ट्रम्प प्लेयर भी और बिग प्लेयर भी दोनों शामिल होंगे। आपके टीम में बड़े प्लेयर भी फ्लॉप करोगे, हो सकता है वो फ्लॉप हो जाए और उसके अकॉर्डिंग आपको प्लेयर को रखना है। लेकिन इसमें दो तीन बातें आपको दिमाग में रखने की जरूरत पड़ेगी, वो ये कि अगर आप बैटिंग फर्स्ट लेके जा रहे हो तो कुछ एक प्लेयर ऐसे होते हैं जो बैटिंग फर्स्ट में अच्छा नहीं खेलते, प्लस कुछ एक प्लेयर ऐसे होते हैं टॉप ऑर्डर के जिनके आ, मतलब कि वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छे नहीं होते, जिनके हेड टू हेड के रिकॉर्ड अच्छे नहीं हैं, तो उनको छोड़ के उनके बाद वाले को आप पिक कर सकते हो, ठीक है, ऐसा हो सकता है। जैसे कि मान लो ऐसा भी हो सकता है कि टॉप टू जो प्लेयर है वो फ्लॉप हो जाए, याद रखना टॉप टू जो प्लेयर है वो फ्लॉप हो जाए और फोर थ्री और फोर नंबर के जो प्लेयर हैं वो अच्छा खासा पारी जो है वो खेलकर चले जाए। कैसे? तो देखो यहां पर साठ और सड़सठ खेला, दो प्लेयर टॉप ऑर्डर के फ्लॉप हुए, तो मैंने आपको चार नंबर वाला पैटर्न भी इसीलिए दिया। ऐसा भी होगा कि टॉप फोर बैट्समैन बहुत अच्छा खेल के जाए, तो मैंने छह नंबर का पैटर्न आपको दे दिया। ऐसा भी हो सकता है कि एक ओपनर चले, उसके बाद फिर सीधा चार नंबर का खिलाड़ी चले, वो भी पैटर्न मैंने आपको दे दिया, ठीक है। हो सकता है कि top three player first inning में फ्लॉप हो जाए, रोहित शर्मा, सूर्य ये शुभमन गिल, विराट कोहली तीनों हो सकता है कि पहले ही पावर प्ले के अंदर ही आउट हो जाएं। उस केस में फिर आपके सामने श्रेयस अय्यर, शिवम दुबे जैसे प्लेयर, यहां पर वॉशिंगटन सुंदर जैसे प्लेयर आकर टिक जाते हैं। तो एक ऐसा भी फॉर्मेट आपको दे दिया। कुछ नहीं कह सकते कि क्या होगा, हम भविष्यवाणी नहीं कर सकते, तो हम अपने मेहनत और स्किल के भरोसे एक अच्छा टीम तैयार कर सकते हैं। तो ये पैटर्न है, आप रेडी कर सकते हो। एक नंबर, चार, पांच, छह और आठ और नौ, याद रखना। अब सेकेंड इनिंग में जाते हैं। सेकेंड इनिंग में जाएंगे तो हम क्या करेंगे, हालांकि बॉलिंग पर बात करते हैं। अब जो बॉलर है तो समझिएगा इस बात को, ठीक है, ये है एक, दो, सॉरी ये थोड़ा सा इधर उधर हो गया है, कोई बात नहीं, एक और मैंने तीन। अब मान लो छह नंबर की टीम में जाते हो, छह नंबर में, तो छह नंबर में देखिए कोई भी फर्स्ट इनिंग में बॉलर ढंग से नहीं आया, तो आपको फर्स्ट इनिंग के बॉलर को लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप एक नंबर में जाते हो तो आपके सामने देखो एक left arm fast medium bowler, एक right arm fast medium bowler और एक right arm fast medium bowler, इस तरीके से आप रेडी करके जा सकते हो, ठीक है। और उसका कैसे होगा कॉम्बिनेशन, तो देखिए मैंने यहां पर आपके सामने दिखा दिया। अब अब मान लीजिए यहां पर मैं आपके सामने बता रहा हूं, मान लीजिए कि आपके सामने जो है आ, इंडिया बैट फर्स्ट करती है, तो इंडिया बैट फर्स्ट करती है तो उसके लिए एक नंबर टीम में, समझिएगा, एक नंबर टीम में अगर यहां पर हम देख रहे हैं एक नंबर टीम में कि कौन कौन चल रहा है, देखो लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, एक राइट आर्म फास्ट मीडियम और दूसरा राइट आर्म मीडियम बॉलर, ठीक है, ये तीन बॉलर चल रहे हैं। तो यहां पर आप देखो कि यहां से श्रीलंका की तरफ से पहला राइट आर्म फास्ट बॉलर कौन है, आसिथा फर्नांडो, ठीक है, माथिसा पथिराना नहीं खेल रहा है, लेफ्ट आर्म में और कोई नहीं है, ठीक है। इसके बाद एक ही फास्ट बॉलर है, तो अब आपके सामने दूसरा ऑप्शन कौन बचता है, डी वेलालागे। यानी कि ये बात दिमाग में रखना कि left arm fast medium bowler अगर नहीं है तो उसके बदले लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को आप अपने टीम में ले सकते हो। ये एक रोटेशन होता है, एक्सचेंज ऑफर जो है वो आपको left arm fast medium bowler के साथ करना होगा, ठीक है। और तीसरा ऑप्शन होगा आपके सामने कोई एक off break bowler, same condition आपके सामने यहां पर जो है दिखाई देने वाला है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको जो टीम है वो रेडी करना पड़ेगा। फिर अब हम आते हैं सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर में। सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर क्या कहता है, ठीक है, कि मान लो छह नंबर की टीम जो हमने तैयार किया था, छह नंबर की टीम हमने तैयार किया था, उसके अंदर टॉप फोर बैट्समैन फर्स्ट इनिंग में अच्छे चले, लेकिन सेकेंड इनिंग में सब फ्लॉप हुए। तो आपके सामने क्या होगा, फिर इनको भी फ्लॉप करो, इनको भी फ्लॉप करो, इनको भी फ्लॉप करो, इनको भी फ्लॉप करो, क्योंकि छह नंबर तक ये लोग चले नहीं है। सात नंबर पे सी एस लंका ने बाईस रन बनाया और जे लियन आगे हो सकता है चले। अगर आप ऐसा करते हो तो जे लियन आगे आपके टीम से टीम में पिक कर लोगे, और अगर आप टीम में पिक कर लेते हो तो सोचो जेलियन आगे, सॉरी यहां पर, ठीक है, तो जेलियन आगे क्या होगा, ये एक ट्रम्प प्लेयर होगा, तो आप ट्रम्प प्लेयर भी आपके टीम में पिक हो सकता है। शायद आप लोगों को बातें समझ में नहीं आ रही है, लेकिन मैं आप लोगों को क्लियर कर, नहीं समझ में आ रही है तो मुझे प्लीज कमेंट करके बताओ, नहीं समझ में आ रही है तो कमेंट करके बताओ, ठीक है। लेकिन जो लोग समझ रहे हैं, जो लोग मुझे फॉलो करते हैं, उनको पता होगा कि ये टीम किस तरीके से तैयार करनी है। सिंपल सा रूल है कि फर्स्ट इनिंग में अगर छह नंबर में जिस जिस नंबर के बैट्समैन को सबसे ज्यादा रन बनाए हैं उसको आपको पिक करना है। छह नंबर के पैटर्न में जिस जिस का खिलाड़ियों का तीस रन से ज्यादा है, याद रखिएगा तीस रन से कम स्कोर है, उसको आप अपने टीम से बाहर कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन पच्चीस से तीस के बीच में अगर मान लेते हैं कि ये लोग जो है सत्ताईस रन बनाया, तो ये ड्रीम टीम में आ सकता है, क्योंकि इनके बॉलर्स भी ड्रीम टीम में नहीं है, तो कहीं ना कहीं दो तीन बॉलर बैट्समैन जो होंगे ये आपको काम आ सकते हैं एज ए ट्रम्प प्लेयर, ठीक है। अगर नौ नंबर की बात करें तो देखिए यहां पर सेकेंड इनिंग में नौ नंबर में एक प्लेयर ने एक सौ इक्कीस रन बनाया, तो आपको यहां पर सेकेंड इनिंग में अगर मान के चलिए सेकेंड इनिंग में अगर श्रीलंका आती है खेलने, तो फिर पथुम निशंका और अविष्का फर्नांडो, इन दोनों में से कोई एक बढ़िया खेल के जाएगा। इस तरीके से ही आपको पैटर्न रेडी करना है। आई होप आपको समझ में आ रही होगी। अगर आप लोग कहोगे तो टेलीग्राम पर मैं आपको ये पैटर्न भेज दूंगा, जिससे कि आप देखकर बना सकते हो, नहीं तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे देता हूं, ठीक है। ये मैं आपको यहां से दे देता हूं, ठीक है। फर्स्ट इनिंग का बैटिंग ऑर्डर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर, ये ध्यान रखिएगा कि कभी भी जो नंबर का आप पैटर्न उठाओगे उसी नंबर के आप यहां पर बॉलर के पैटर्न से बॉलिंग को पिक करोगे, ठीक है। अगर यहां पर आपको दिख रहा है पांच नंबर में राइट आर्म फास्ट बॉलर ने तीन विकेट लिया, तो राइट आर्म फास्ट या right arm fast medium bowler से किसी एक को आप उठा लोगे। इसके बाद राइट आर्म मीडियम ने तीन विकेट लिया, यहां पर जैसे कि मान के चलो ऑफ स्पिनर ने यहां पे चार विकेट लिया, फिर यहां पर इस वाले सात नंबर में चार विकेट लिया, तो आप देखो कि ऑफ ब्रेक स्पिनर जो है वो कौन है दूसरे टीम में, और उसको आप अपनी टीम में लो, ठीक है। इस तरीके से आप टीम रेडी करना। फर्स्ट इनिंग बॉलिंग ऑर्डर का कंक्लूजन है, कौन कौन से बॉलर हैं, कौन कौन से बॉलर यहाँ पे किस किस नंबर पे हैं, ठीक है। प्लस सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर ये आपके सामने है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। एक नंबर से अगर आप पांच नंबर की टीम पैटर्न उठा रहे हो फर्स्ट इनिंग से, तो सेकेंड इनिंग से भी पांच नंबर का ही पैटर्न आप फॉलो करोगे, ठीक है। इसके बाद सेकेंड इनिंग की batting order, sorry bowling order, यहां से आप पिक कर लो कौन कौन से बॉलर जो है सेकेंड इनिंग में अच्छा खेले हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं घूम फिर के तो यही आना है यार वापस, तो ये पैटर्न काम करेंगे ही करेंगे। सेकेंड इनिंग के बॉलर्स के कंक्लूजन ये आपके सामने रहा, यहां से आप निकाल सकते हो बॉलर को। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि मैंने जो टीम बनाई है फर्स्ट इनिंग सेकेंड इनिंग, तो श्रीलंका अगर फर्स्ट बैट करती है तो दो टीम रेडी किया, और अगर इंडिया बैट फर्स्ट करती है तो दो टीम रेडी किया। अब यहां पर देखिए मैंने पहला टीम रेडी किया, निशंका को रखा, कुशल मेंडिस, सदीरा समर विक्रमा, जे लियनागे, श्रेयस अय्यर, शिवम दुबे, कुलदीप यादव, हर्षित राणा, अकीला धनंजया, जे वंदरसे और आसिथा फर्नांडो, ठीक है। यहां पर कैप्टन कर दिया फिर से वापस किसको, जे वंदरसे को, ठीक है। याद रखिएगा जे वंदरसे को मैंने कैप्टन कर दिया और शिवम दुबे को वाइस कैप्टन कर दिया, बिल्कुल रिस्की Grand LEAGUE team, ठीक है। सेकेंड, श्रीलंका अगर बैट फर्स्ट करती है तो निशंका हो गया, आसिथा फर्नांडो हो गया, कुशल मेंडिस हो गया, और कुशल मेंडिस को मैंने क्या किया, कैप्टन, सदीरा समर विक्रमा, रोहित शर्मा, केएल राहुल, शिवम दुबे, अक्षर पटेल, फिर मैंने वंदरसे को कर दिया वाइस कैप्टन, याद रखिएगा सेकेंड इनिंग में मैंने वाइस कैप्टन किया इसे, यहां भी सेकेंड इनिंग में, फिर वेलालागे हो गया और आसिथा फर्नांडो, ठीक। अब हम बात करते हैं इंडिया अगर फर्स्ट बैट करती है तो मैंने यहां से रोहित शर्मा को उठा लिया, शुभमन गिल को उठा लिया, विराट कोहली को कैप्टन कर दिया, ठीक। श्रेयस अय्यर, निशंका, सदीरा समर विक्रमा, लियनागे और वेलालागे, कुलदीप यादव, हर्षित राणा, खलील अहमद, ठीक है। इंडिया अगर फर्स्ट बैट करती है तो अगर चेंजेस करना होगा तो खलील अहमद के जगह पे आप वॉशिंगटन सुंदर या अक्षर पटेल के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि खलील अहमद का सेकेंड इनिंग में उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहता। प्लस अब हम बात कर लेते हैं यहां पर, देखिए यहां पर कुलदीप यादव को वीसी किया। अगर इंडिया फर्स्ट बैट करती है, ये मैंने पैटर्न रेडी किया है, इस पैटर्न से भी आप टीम बना सकते हो। यहां पर मैंने विराट कोहली को वाइस कैप्टन बनाया है, श्रेयस अय्यर, अब यहां पर शुभमन गिल, याद रखिएगा यहां पर मैंने शुभमन गिल और यहां पर रोहित शर्मा दोनों को ही फ्लॉप कर दिया। अब यहां पर विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, ये तीन प्लेयर बहुत अच्छा खेलकर चले जाएंगे, ये सोचकर मैंने ये टीम रेडी किया। फिर कामिंदु मेंडिस, अब यहां से देखिए, यहां से निशंका और कुशल मेंडिस और ये आविष्का फर्नांडो, इन तीनों को टॉप थ्री को फ्लॉप कर दिया सेकेंड इनिंग में। और फिर मैंने रखा कमिंदु मेंडिस, सदीरा समर विक्रमा, ए एस फर्नांडो यानी कि अविष्का फर्नांडो, ठीक है। इसके बाद आपके सामने आ गए अविष्का फर्नांडो नहीं है, ये आसिथा फर्नांडो है, बॉलर, ये बॉलर है आसिथा फर्नांडो, ठीक है। इसके बाद डी वेलालागे हो गया और यहां पर कुलदीप यादव को कैप्टन कर दिया, ठीक। खलील अहमद, वाशिंगटन सुंदर, हर्षित हर्षित राणा, यहां पर खलील अहमद के जगह पे आप अक्षर पटेल के साथ या शिवम दुबे के साथ जा सकते हैं। अब यहां पर इंडिया बैट फर्स्ट करती है तो शुभमन गिल को कैप्टन कर दिया, विराट कोहली को वाइस कैप्टन कर दिया। हो सकता है ये दोनों तबड़तोड़ खेलकर चले जाए, शुभमन गिल और विराट कोहली, ठीक है। मान लो शुभमन गिल ने बना दिया 140 रन, सपोज करो विराट कोहली ने बना दिया 125 रन, तो उस हिसाब से मैंने इन लोगों को सीवीसी कर दिया। Plus KL Rahul wicket keeper section से हो गए और कुशल मेंडिस हो गए, निशंका हो गया, सदीरा समर विक्रमा, खलील अहमद, इसके जगह पे अक्षर पटेल या वाशिंगटन सुंदर को, आप वाशिंगटन सुंदर को ले सकते हो या फिर चाहो तो आप यहां पर आ, किसी बैट्समैन को उठा सकते हो, कहां से, श्रीलंका के साइड से, ठीक है। इसके बाद आपके हो गए असिथा फर्नांडो, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव और हर्षित राणा। तो ये जो पैटर्न है ये मैंने यही सोचकर अलग अलग कॉम्बिनेशन ट्राई किया है। ये कॉम्बिनेशन आप ट्राई कर सकते हैं। सीवीसी भी आप यहां से अपनी मर्जी से चेंज कर सकते हो। एक आध प्लेयर अगर आपको चेंज करना होगा तो आप लोग चेंज इजीली जो है आप लोग यहां से कर सकते हैं। I hope आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी कि किस तरीके से पैटर्न जो है वो रेडी करना है और आप कर सकते हैं। अगर इसका भी स्क्रीनशॉट लेना होगा तो आप ले सकते हो। और इसी के थ्रू याद रखिएगा, ये जो चार टीम, चार है ना, तीन दो पांच, ये जो मैंने पांच टीम रेडी किया है My11Circle पे बना के, इन पांचों टीम का कॉम्बिनेशन मैं आपको टेलीग्राम पर भेज दूंगा, ठीक है। इसी के अंदर जो भी चेंजेस होगा आप लोग कर लेना, ओके। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। श्रीलंका के प्लेयर का वेन्यू का रिकॉर्ड ये आपके सामने, हालांकि पिछले मैच में भी बता दिया है, सेम टू सेम है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब देखते हैं श्रीलंका के बैट्समैन का हेड टू हेड का रिकॉर्ड। अब ये जो जरूरी है उसके ऊपर फोकस करते हैं। अब यहां से दोस्तों हेड टू हेड का रिकॉर्ड रखना हमें बहुत जरूरी है। देखिए निशंका जो है अभी तक इंडिया के अगेंस्ट पिछले पांच मैच में सिर्फ एक बार छप्पन रन बनाया है, बाकी चार बार फ्लॉप हुआ है। पिछले मैच में भी फ्लॉप हुआ था, तो मैं ये नहीं कहता कि ये एकदम हंड्रेड परसेंट चलेगा, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, ठीक है। कुशल मेंडिस का भी रिकॉर्ड इंडिया के अगेंस्ट अच्छा नहीं है, एक बार पिछले मैच में तीस रन बनाकर गया। समर विक्रमा भी इंडिया के अगेंस्ट अच्छा नहीं खेल पाया है। असलंका भी अभी तक इंडिया के अगेंस्ट अच्छा नहीं खेला, यानी कि टॉप फोर बिल्कुल सही परफॉर्मेंस अभी तक नहीं दे रहे हैं। अब अगर बैटिंग से अगर कोई अच्छा परफॉर्मेंस दे के जा रहा है तो वो है वेलालागे बयालीस, सड़सठ और उनचालीस, एक बार फ्लॉप हुआ। प्लस यहाँ पे कामिंदु मेंडिस फर्स्ट एक मैच में चालीस रन बनाया है। तो कहने का मतलब है कि मिला जुला असर है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत सारे ये फॉर्म में है। समझने की कोशिश कीजिएगा, ये लोग जीत रहे हैं क्योंकि इंडियन जो बैट्समैन है वो थोड़ी सी कहीं ना कहीं गलती कर रहे हैं और इनके स्पिन डिपार्टमेंट हावी हो रहा है, नहीं तो बैटिंग से ये कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं यार। इन लोगों, इन सारे चार पांच बैट्समैन के ऊपर तो हमारे एक रोहित शर्मा भारी हैं, आप समझ रहे हो। तो ये है श्रीलंका के बैट्समैन का हेड टू हेड का रिकॉर्ड। अब हम देखते हैं श्रीलंका के बॉलर्स का हेड टू हेड का रिकॉर्ड, ठीक है। तो सी असलंका इंडिया के अगेंस्ट बहुत अच्छा विकेट लेके जाता है, पता नहीं कैसे, लेकिन इंडिया के अगेंस्ट चार तीन सात और तीन दस, इसने ओडीआई में इकसठ या पैंसठ ऐसा ही मैच खेला है और ग्यारह विकेट लिया है टोटल। याद रखिएगा ओडीआई के अंदर इसने साठ से ज्यादा रन मैच खेला है, लेकिन उसके अंदर ग्यारह विकेट जो लिए हैं उसमें से दस विकेट सिर्फ और सिर्फ इंडिया का है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि इंडिया के अगेंस्ट पता नहीं कैसे इसको विकेट मिल जाता है।
वेलालागे फर्स्ट बॉल में ट्राई कीजिएगा, ठीक है। एक बार सेकंड बॉल में दो विकेट लिया, बाकी दो बार फ्लॉप हुआ है हेड टू हेड में, ठीक है। वंदर से एक बार खेला है, दस पे छह लिया है, लेकिन इसके पहले भी एक बार दस ओवर में छह विकेट लेके जा चुका है इंडिया के अगेंस्ट। इसके पहले भी छह विकेट लेके जा चुका है, याद रखिएगा, ठीक है। हसरंगा खेलेंगे तो देख लीजिएगा, अभी तो फिलहाल कोई चांसेस नहीं दिख रहा है, खेलता है तो देख लेंगे। असिथा फर्नांडो का एक एक विकेट का रेशियो रहता है, ज्यादा रहता नहीं है। तो यहां से जो जरूरी बॉलर हैं वो होगा एक सी असलंका, डी वेलालागे, ठीक है, और वंदर से, ये तीन होंगे। इन तीनों को आप रोटेट जरूर कीजिएगा या फिर टीम में रख लीजिएगा। बाकी यहां पर प्लेयर्स के जो है बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड का रिकॉर्ड है आपके सामने, देख लीजिए किसको कब किस इनिंग में रखना है, ये जरूरी होगा, और उसी के अकॉर्डिंग जो है आप बॉलर को, बैट्समैन को रख सकते हो, ठीक है। हालांकि मैंने कोई चेंजेस नहीं किया है, लेकिन लगभग सेम होता है। पहले मैच में भी बताया था, अभी भी बता दिया हूं, और मैं आपको टेलीग्राम पर लिखकर भी भेज दूंगा, ठीक है। बाकी ये जो बचते हैं ये वो हैं जो अभी तक बेंच पे बैठे हुए थे। अब आते हैं India batsman head to head का रिकॉर्ड। रोहित शर्मा, देखिए कंटिन्यू एक बार ही रोहित शर्मा फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप हुए हैं, नहीं तो ज्यादातर चांस बयालीस, तिरपन, अट्ठावन, चौसठ कंटिन्यू अच्छा परफॉर्मेंस। शुभमन गिल का भी परफॉर्मेंस जो है वो अच्छा है, 116 रन बना के जा चुका है, बानवे रन है, 35 रन है, सिर्फ तीन बार फ्लॉप हुआ है। बाकी विराट कोहली का भी रिकॉर्ड अच्छा है, बट फिलहाल दो मैच में अच्छा नहीं पॉइंट दिए, आज अच्छे हम उम्मीद कर सकते हैं। अक्षर पटेल श्रीलंका के अगेंस्ट अच्छा खेल लेते हैं, और श्रेयस अय्यर का भी रिकॉर्ड अच्छा है, बट लास्ट के दो मैच में रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, बट ये लोग थोड़ा सा नेट प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा किया हुआ है। तो मुझे लगता है आज के मैच के लिए विराट कोहली और श्रेयस अय्यर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। प्लस केएल राहुल का पता नहीं क्या सीन है, समझ में नहीं आता। खैर देखते हैं कौन कौन होगा, हमें रोटेशन पर फोकस करना पड़ेगा। इंडिया बॉलर्स अगर कोई विकेट कंटिन्यू ले रहा था तो वो एम सिराज ले रहे थे, खेलते हैं तो रख लीजिएगा, नहीं खेलेंगे तो इनके जगह पे हर्षित राणा को लेकर जा सकते हैं। कुलदीप यादव एक बार सेकेंड इनिंग में चार विकेट लेके गए हैं, याद रखिएगा। कब? सेकेंड इनिंग में कुलदीप यादव श्रीलंका के अगेंस्ट दो विकेट, सिर्फ दो बार ऐसा हुआ है कि इनको विकेट नहीं मिले हैं, नहीं तो एक से दो विकेट तो हमेशा लेके गए हुए हैं। तो यहां से जो जरूरी बॉलर होंगे वो होंगे कुलदीप यादव, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। वॉशिंगटन सुंदर विकेट लेके जा रहे हैं, लेकिन देखते हैं आज के मैच में क्या सीन बनता है। इन पर पूरा भरोसा मत कीजिएगा सुंदर पे। सेकेंड इनिंग अगर इंडिया बॉल करेगी तो कुलदीप यादव को सीवीसी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, कुलदीप यादव को। बाकी इंडियन प्लेयर्स के जो स्टेट्स एंड रिकॉर्ड्स है आपको पता है, हमें बताने की जरूरत नहीं है। फर्स्ट इनिंग सेकेंड इनिंग किसका क्या है, ठीक है। और बाकी बेंच प्लेयर है, ये लोग बेंच पे प्लेयर बैठे हुए हैं, हालांकि कुछ ज़्यादा नहीं है। हालांकि हर्षित राणा का चौदह मैच में बाईस विकेट है, लिस्ट ए में मैच में खेले थे। खलील अहमद ग्यारह मैच में पंद्रह विकेट। लेकिन खलील अहमद मैं बता देता हूं, खलील अहमद जो है याद रखिएगा फर्स्ट बॉल में दो से तीन विकेट लेके जा सकते हैं, दो से तीन विकेट, लेकिन सेकंड बॉल में थोड़ा सा उनका चांसेस कम हो, हो सकता है। रियान पराग खेलेगा तो जरूर रखिएगा, लेग स्पिनर है, लेग स्पिनर है, कहीं ना कहीं ये इंपैक्ट डाल सकता है।
टी ट्वेंटी में इतने फास्ट ट्रैक पे, समझो फास्ट टी ट्वेंटी के अंदर जो दो दो तीन तीन विकेट लेके जा सकता है, अच्छा स्पेल डाल सकता है एक अच्छे इकोनॉमी से, तो यहाँ पर रियान पराग को खिलाना चाहिए मुझे लगता है। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही पॉइंट देके जाएगा। अब ऋषभ पंत देखते हैं केएल राहुल की जगह पे आते हैं या फिर शिवम दुबे की जगह पर। बाकी अभी फिलहाल के लिए जो मैंने टीम बनाया है वहां पर मैंने कुशल मेंडिस को रखा, केएल राहुल को रखा, निशंका को रखा, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर दोनों को मैंने रखा है फिलहाल। अभी बाकी टीम मैंने रोटेशन में आपको बता दिया है, उस तरीके से आपको रेडी करना है। अक्षर पटेल, कमिंदु मेंडिस, जे लियनागे, कुलदीप यादव, आसिथा फर्नांडो, हर्षित राणा। अब यहाँ पे आसिथा फर्ना-, फर्नांडो के जगह पे आप रोहित शर्मा को लेके जा सकते हो, रोहित शर्मा या फिर शुभमन गिल, याद रखिएगा, ठीक है। कुलदीप यादव हो गए और हर्षित राणा हो गए। अगर इंडिया फर्स्ट बैट करती है तो ये टीम है, अगर सेकंड बैट करेगी इंडिया, ठीक है ना, तो यहां पर आप खलील अहमद को ऐड कर सकते हो। फिर आप खलील अहमद को ऐड करोगे जे लियनागे के जगह पे वंदर से, याद रखिएगा वंदर से को आप यहाँ पे ऐड कर लेना लियनागे के जगह पे। तो उस तरीके से आप रोटेशन जो है वो कर सकते हो। और अगर इंडिया सेकंड बैट जाती है तो केएल राहुल को हटा देना, फिर रोहित शर्मा को तो फिक्स रखना, और इसके बाद डब्ल्यू सुंदर के साथ भी आप लोग जा सकते हैं। तो फिलहाल के लिए ये टीम है। आई होप आप लोगों को सारी बातें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं। अच्छा, जो लोग हंड्रेड का सच में अगर वीडियो चाहते हो, क्योंकि बहुत लोग नहीं देखते हैं, ठीक है, तो फिर मेरा भी मेहनत ब-, बर्बाद होता है। और भाई मैं उस मामले में थोड़ी सी आलसी हूँ, ठीक है। जब देखता हूँ कि लोगों का कुछ ज़्यादा ही, अ, वो नहीं रहता है, इंटरेस्ट नहीं है, तो मैं भी अपने अपने काम पर फोकस कर लेता हूँ, ठीक है। क्योंकि देखो इतना मेहनत करूँ और फिर आप लोग उसका फ़ायदा ना उठाओ तो वो भी मेहनत बेकार जाती है। तो अगर आप लोगों को हंड्रेड का मैच खेलना है, कंटिन्यू खेलना है, जितना ज़्यादा कमेंट आएगा उतने ही ज़्यादा मैं वीडियो पर फोकस करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा। खैर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।